Hello everyone, welcome again in this online platform of engineers classes for you. जैसा कि स्क्रीन पे आप लोग को विजिबल होगा, ये पूरा इसको हम ये कर भी दिए, हाईलाइट भी कर दिए हैं। तीन आपका ABC दिख रहा होगा integration, और ये इंडेफिनिट इंटीग्रल है। एक्चुअली में ये जो है ये क्वेश्चन JUT जो झारखंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी का थर्ड सेमेस्टर में जो मैथ 3 है, तो मैथ 3 का क्वेश्चन है, क्योंकि मैथ 3 में ही integration वगैरह पढ़ना है। और ये क्वेश्चन जो है वो 2022 में पूछा जा चुका है डियर। ये क्वेश्चन जो है वो 2022 में पूछा जा चुका है। तो मेरा प्रीवियस ईयर का ही लेक्चर अभी चल रहा है, उसका सीरीज, उसमें हम ऑलरेडी बहुत सारा अपलोड कर चुके हैं। तो आप चैनल पे जाएं, प्लेलिस्ट में, वहाँ प्रीवियस ईयर इस तरह से करके आपका फोल्डर बना हुआ है, जैसे सोम का आपका हो गया और फिर मैथ ये सब का, मैकेनिक्स ये सब का, तो वहाँ से आप ज़रूर देखें जा करके, ठीक है। तो आइए इसमें हम देखते हैं ये क्वेश्चन को, कुछ आइडिया आपको मिलेगा, क्योंकि ये आप ऑलरेडी जो है वो पढ़े हुए हैं, है ना। ये प्रीवियस ईयर हम डिस्कस कर रहे हैं। ऑब्वियस है कि ऐसा तो नहीं है ना कि प्रीवियस ईयर आप यदि बना रहे हैं किसी का, तो उससे पहले तो आप कवर अप किए हुए ही हैं बहुत कुछ, तो उसी वे में हम चीज़ों को बताएंगे। बहुत ज़्यादा अंदर भी नहीं घुसेंगे, तो बहुत ज़्यादा ऊपर ऊपर से भी लेकर के बिल्कुल भी नहीं चलेंगे। वो पर्टिकुलर क्वेश्चन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को एकदम जीरो लेवल से ही स्टार्ट करेंगे, है ना। लेकिन इससे पहले आप differentiation का फॉर्मूला, differentiation का रिवर्स फॉर्म integration होता है, integration का स्टैंडर्ड फार्मूला, ये हम उम्मीद करके चीज़ों को लेकर के चलेंगे। हाँ, वो सब चीज़ें आपको आता है, है ना। तो आइए सबसे पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं आज का। तो ये फर्स्ट जो है आपका, वो जैसा कि लिखा दिख रहा है फर्स्ट में कि integration ऑफ है log x, integration of log x dx। आप ना differentiation जानते हैं, differentiation यदि log x का पूछा जाता है ना x के फॉर्म में, तो मालूम है आपको, मालूम है कि 1 अपॉन कितना होता है, x होता है, 1 अपॉन x होता है differentiation. लेकिन यहाँ integration है, differentiation नहीं है, integration है। तो ये जो क्वेश्चन है ना, ऐसा क्वेश्चन आप ऑलरेडी बहुत बार किए होंगे, या फिर आप ये सब क्वेश्चन भी किए होंगे, जैसे साइन इनवर्स एक्स का differentiation, सॉरी integration आपसे करने बोला जाए, साइन इनवर्स एक्स का integration, या फिर आपसे करने बोला जाए तो आप बात को समझेंगे कॉस इनवर्स एक्स का differentiation, या फिर आपसे करने बोला जाए टैन इनवर्स एक्स का differentiation. तो ये सब जो क्वेश्चन है ना, ये सब जो क्वेश्चन है, ये पूरा क्वेश्चन जो है आपका बाई पार्ट्स से होता है, बाई पार्ट्स से होता है। जैसे या फिर ऐसा क्वेश्चन हो dx divided by root under 1 minus x square वगैरह, तो ये सब इस तरीके का जो क्वेश्चन है डियर, ये बाई पार्ट्स से होता है। ETC कर दे रहे, बहुत सारा क्वेश्चन है बाई पार्ट्स, बाई पार्ट्स सब क्या चीज़ होता है भाई, तो बाई पार्ट्स का एक फॉर्मूला होता है यानी u into we का, तो उससे बनेगा। तो यहाँ पे ये भी log x भी जो है ना ये बाई पार्ट्स से बनेगा। मेरा बस इतना बताना था कि बाई पार्ट्स से ही बनेगा। जैसे कि साइन इनवर्स वगैरह का जब करना होगा ना तब भी बाई पार्ट से बनेगा, जैसे ये बनेगा वैसा ही प्रोसेस ये सब में भी हम लोग करेंगे। तो कभी मान लीजिए आपका साइन इनवर्स एक्स आ गया, इस तरह का आ गया, तो फिर आप ऐसा यूज करेंगे, यानी कि आप याद रखेंगे बाई पार्ट्स से ये बनता है। तो आइए क्वेश्चन पे हम चलते हैं। क्वेश्चन पे जब चलेंगे प्यारे तो देखिए क्या हो रहा है। तो सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, तो हम इसको मान लीजिए आई मान लिए, तो आई बराबर कितना हो गया, तो हम 1 इंटू, अब ऑब्वियस है log x लिखा हुआ है तो आप क्या 1 इंटू log x लिख देंगे तो गलत हो जाएगा क्या? नहीं, 1 से मल्टीप्लाई करेंगे वही होगा। तो 1 into log x d x लिख दिए, 1 into log x d x लिख दिए। अब यहाँ के बाद जो है ना वो नेक्स्ट रूल होता है, एक आईलेट होता है। आईलेट आपको मालूम होगा, एक आईलेट लगाना पड़ता है। आईलेट, आईलेट, आई का मतलब सभी को मालूम होगा इन्वर्स फंक्शन होता है, इन्वर्स। एल का मतलब लॉगारिथमिक और ए का मतलब अल्जेब्राइक, टी का मतलब जो होता है वो ट्रिगोनोमेट्रिक और ई का मतलब होता है एक्सपोनेंशियल। तो आप लोग को डियर पता चल रहा होगा आईलेट का मतलब, आईलेट का मतलब पता चल रहा होगा, जैसे इन्वर्स हो गया, लॉगारिथमिक हो गया, अल्जेब्रिक हो गया, ट्रिगोनोमेट्रिक हो गया, एक्सपोनेंशियल हो गया। तो आईलेट में जिस तरीके से टर्म आया है ना, जिस तरीके से टर्म का मतलब क्या है, तो आई के बाद एल आया, फिर आपका इसके बाद ए आया, फिर इसके बाद टी आया, फिर इसके बाद ई आया, इस तरह से तो आया है आईलेट। आईलेट ऐसे ही बना है। तो जिस तरीके से इसका ऑर्डर है, जिस तरीके से इसका ऑर्डर है कि इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, तो उसी के अकॉर्डिंग फर्स्ट फंक्शन और सेकेंड फंक्शन फाइंड हम करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग फाइंड करते हैं। जैसे मान लीजिए कि इसमें हम बात करें तो लॉगारिथमिक आया है चूंकि लॉग है, और 1 मतलब क्या, 1 कांस्टेंट यानी उसको अल्जेब्रिक समझे, 1 मतलब क्या है वो कांस्टेंट में यानी अल्जेब्रिक में उसको समझे, क्योंकि ट्रिगोनोमेट्री तो 1 को नहीं समझ सकते ना, एक्सपोनेंशियल भी नहीं, इनवर्स भी नहीं, ठीक है। तो 1 मतलब आप उसको ये, तो यहाँ पे आपको ये क्लियर पता चल रहा है कि यानी लॉगारिथमिक पहले आया है। इसका मतलब है कि u जो हम करेंगे, u बराबर लेट U बराबर, क्योंकि बाई पार्ट्स से बनेगा, बाई पार्ट्स का एक फॉर्मूला होता है u into we में, तो u बराबर जो हम यहाँ पे लेंगे log x को लेंगे, एंड v बराबर जो होगा, जो अगला वाला आया है इसको क्या लेंगे, v को 1 लेंगे, v बराबर क्या लेंगे 1। तो ये यहाँ पे समझना है। उसी तरीके से जब भी आपका बाई पार्ट्स का क्वेश्चन बनेगा तो इसी प्रोसीजर से आपको सॉल्व करना है प्यारे। अब बाई पार्ट्स का फॉर्मूला होता है, हम फॉर्मूला को इधर बता देते हैं। तो बाई पार्ट्स का क्या फॉर्मूला होता है, तो आपको याद होगा integration of u into v d x, तो ये बराबर होता है integration ऑफ, सॉरी सबसे पहले तो u और integration of v d x, तो u integration of v d x minus, minus क्या होता है, तो माइनस होता है differentiation of first function, first मतलब कौन, तो u, तो du by D x लिखेंगे, और फिर क्या होता है, फिर integration होता है, एक मिनट यहाँ एक और integration छूट गया है, है ना। देखिए पहला function, first function, integration of second function, फिर integration होगा differentiation ऑफ फर्स्ट फंक्शन, फिर आपका क्या होगा integration ऑफ वही second function v d x, फिर ब्रैकेट बंद और पूरे का integration, इस तरह से ये फॉर्मूला है। अब देखिए कैसे अप्लाई करेंगे इस फॉर्मूले को, जरा देखें आप, समझें यहाँ पे कैसे अप्लाई होगा अभी। तो u वगैरह किसको माने हैं भी ये तो पता चल गया। सो आप क्या करेंगे, तो i बराबर आप क्लियरली लिख सकते हैं, u क्या है log x, तो log x आप लिख देंगे, integration 1 dx, integration क्या करेंगे 1 dx लिखेंगे, क्योंकि v dx लिखना है, v बराबर 1 है, फिर माइनस करेंगे, फिर integration का साइन देंगे, बड़ा ब्रैकेट लेंगे। अब differentiation ऑफ फर्स्ट फंक्शन यानी u का, तो log x का differentiation निकालेंगे, फिर क्या integration यानी 1 इंटू dx, ऐसा है ना डियर। तो आगे अब बढ़ेंगे तो 1 इंटू dx का integration क्या होगा, x ही होगा, तो ये हो गया x log x, इधर थोड़ा लिख दिया सजा करके। फिर क्या होगा integration log x का क्या होता है differentiation 1 अपॉन x होता है, इंटू integration dx का क्या होगा x होगा। अब देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि x और x जो है वो कैंसिल आउट हो रहा है, तो x x cancel out होकर के क्या बचा, तो x log x minus integration of क्या dx, तो बराबर फाइनली आएगा x log x minus x आएगा और प्लस क्या होगा c, और ये किसका वैल्यू हो गया आई का, और यही आंसर हो गया, ये आपका आंसर हो गया। इसको आप और भी सजा करके लिख सकते हैं, x को बाहर रख दे तो आप ऐसे भी बोल सकते हैं log x minus 1 plus of c।
अब यहाँ पे c by x ऐसा नहीं कर रहे हैं, मतलब प्लस ऑफ c बाद में आया। खैर आप इसको ऐसे इस फॉर्म में लिखें, इसको फाइनल आंसर लिखें, ये हो गया फाइनल आंसर आपका, यानी x bracket के अंदर log x minus 1 plus c। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन आपका बना किससे, आपका बाई पार्ट से। बाई पार्ट से का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये फॉर्मूला होता है u into we का। तो आप फॉर्मूला को लर्न रखें, यानी कि first function integration of second function minus होगा integration का sign, differentiation of first function, integration of second function, फिर पूरा जो आएगा उसका integration, जो भी इस तरह से। तो ये काम करना, ये सब आपका बाई पार्ट्स से बनेगा। कभी इतना ही नहीं, ETC की है, ये बहुत सारा है, कितना लिखेंगे, तो ये सब आपका बनेगा बाई पार्ट से। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट में आपका बी नंबर का क्वेश्चन था, और बी नंबर क्वेश्चन क्या था डियर, तो बी में था, अब यहाँ से भी एनी टू बनाना है। ये क्वेश्चन नंबर तीसरा का है, क्वेश्चन नंबर सेकेंड जो है ना, और ऑब्जेक्टिव जो है इसका कर चुके हैं हम ऑलरेडी। तो integration of e to the power x है और फिर क्या है, तो tan x है minus log cos x dx, ऐसा है। तो ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा जरा देखिए, एनी टू करना होता है। अब ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ना आप यदि e to the power x को मल्टीप्लाई कर दे tan x से, फिर आगे आगे बढ़ते जाए, मतलब काफ़ी कॉम्प्लेक्स होगा, सर ना भी बने तो यहाँ कुछ स्टैंडर्ड फॉर्म यूज करना पड़ेगा। तो बाय यूजिंग स्टैंडर्ड फॉर्म, या स्टैंडर्ड फॉर्म बोलिए, प्रॉपर्टी बोलिए, जो भी। तो स्टैंडर्ड फॉर्म एक क्या होता है, integration of e to the power x यदि कभी भी भविष्य में मिल जाए और f x plus f dash x हो, एफ डैश एक्स का मतलब एफ एक्स का differentiation, एफ डैश एक्स का मतलब एफ एक्स का differentiation, इसका ये डिफरेंशिएट फॉर्म, ठीक है, एफ एक्स का differentiate form f dash x और डी एक्स तो बराबर जो होगा ये होता है, ऐसा यदि हो जाए तब f x into e to the power x और प्लस ऑफ क्या होगा सी। तो ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है और इस फॉर्म को जो है वो क्लियरली आप याद रखें, अच्छा होगा, क्लियरली आप याद रखें इस फॉर्म को, बहुत अच्छा होगा।
क्या है समझिए, integration of e x bracket में f x plus f dash, यानी एफ एक्स जो है ना उसी का डिफ्रेंशिएट फॉर्म वहाँ अवेलेबल होना चाहिए, तब जा कर के f x into e to the power x plus c answer होगा। तो जरा अगर चेक करेंगे कि क्या ऐसा है या नहीं है, क्योंकि अंदर में दिख रहा है ऐसा e to the power x अंदर ऐसा दिखे ना तो ऐसा सोचना है आपको। तो आप अंदर में जरा देखें तो देखिए क्या होगा। आप लिखेंगे we have क्या, तो लेट ऐसा करते हैं एफ एक्स बराबर हम यहाँ पे ले लेते हैं माइनस लॉग कॉस एक्स को। क्यों लिए इसको? क्योंकि सोचिए ना tan x को एफ एक्स ले ले तो tan x का डिफ्रेंशिएट फॉर्म जो है ना वो लॉग इतना कभी नहीं आएगा, वो दिख रहा है, तो इसलिए tan x को एफ एक्स नहीं लेंगे हम, तो एफ एक्स उसको लेकर के देख रहे हैं कि उसका क्या डिफ्रेंशिएट फॉर्म tan x आता है क्या। यदि आ जाएगा उसका डिफ्रेंशिएट फॉर्म tan x तो इसका मतलब ये फॉर्म काम करेगा, अदरवाइज काम नहीं करेगा। ऐसा नहीं कि टू the power x देखकर काम कर लेगा, नहीं करेगा तब जब ऐसा होगा, करेगा तब जब ऐसा होगा। मुद्दा समझ रहे हैं ना? आइए तो देखते हैं जरा, अब इसी को करते हैं f dash x। F dash x मतलब डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं जो फंक्शन है उसका, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना होगा, डी होगा, माइनस बाहर कर दिए और लॉग होगा कितना होगा, कॉस एक्स होगा, और डिवाइडेड में कितना होगा, डी एक्स होगा, बराबर माइनस बाहर ही रहेगा। चैन रूल यहाँ पे लगाना पड़ेगा, आप differentiation का एक चैन रूल जानते होंगे, माइनस मान लीजिए बाहर हो तो क्या करेंगे, डी लिखेंगे, लॉग कॉस एक्स करेंगे, नीचे में क्या लिखेंगे, cos x into d cos x by क्या करेंगे, डी एक्स, ऐसा लिखेंगे। स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं। अब माइनस, अब जानते हैं लॉग एक्स का क्या होता है, 1 बाई एक्स, तो log cos x by cos x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो कितना होगा, ऑब्वियस है 1 बाई कॉस एक्स होगा, और इंटू कितना होगा, कॉस एक्स का क्या होता है, आप कहेंगे सर माइनस साइन एक्स होता है differentiation, है ना डियर। अब यहाँ से आप क्लियरली देख रहे हैं माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और साइन बाई कॉस कितना होगा, tan x, tan x। देख पा रहे हैं कितना फायदा हुआ। यानी कि यहाँ पे आप कह सकते हैं एफ एक्स यदि उसको माने तो एफ डैश एक्स हो रहा है, हो रहा है ना ऐसा, हो रहा है ना ऐसा। सो आप क्या लिख देंगे, आई बराबर जो है वो आपका integration ऑफ एफ एक्स ऐसा हो रहा है, एफ डैश एक्स ये आ रहा है प्लस एफ एक्स। कुछ कहानी ऐसा चल रहा है कि एफ एक्स जो है हम अगला वाला टर्म को मान रहे हैं, तो यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा, e to the power x multiplied by f x। देख रहे हैं क्या होता है formula, f x into e to the power x। तो एफ एक्स कौन है, एफ एक्स आपका जो है वही रखेंगे, तो एफ एक्स किसको लिया, माइनस लॉग cos x plus क्या सी, यानी कि final answer minus log cos x into e to the power x plus c जो होगा, ये फाइनल आपका आंसर होगा। उम्मीद है कि आप चीज़ों को समझ पा रहे हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट आपका थर्ड नंबर चलते हैं। थर्ड में क्या है, तो थर्ड में integration है dx upon a square minus x square. आप कहेंगे सर ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है, इस तरह का हम फार्मूला लर्न किए रटे हैं, ऐसा ऐसा बहुत सारा फार्मूला होता है, जैसे कि integration of dx upon, है ना, बहुत सारा फार्मूला ऑलरेडी आप जानते होंगे डियर, जैसे integration of dx upon under root जो है वो यदि आपका आ गया होगा a square minus x square, तो आप रटे होंगे कि साइन इनवर्स, क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म है, रटा हुआ होना भी चाहिए। पर ये सब का डेरिवेशन होता है, ये कहाँ से होता है, तो एक सब्स्टिट्यूशन का मेथड है, स्पेशल सब्स्टिट्यूशन, कि एक की जगह क्या रखेंगे वो बहुत ईजिली रटा जाएगा, तो अब वहाँ के मेथड से ये सब बनता है, तो इसका ये होता है। और भी ऐसी integration आप जानते होंगे, एक मान लीजिए dx upon under root रहे हमारा x square minus a square, तो is equal to जो होता है वो क्या होता है, लॉग होता है, मॉड होता है, एक्स प्लस अंडर रूट जो होता है वो एक्स स्क्वायर माइनस क्या होता है डियर, और प्लस ऑफ सी। ऐसे ही बहुत सारा फॉर्मेट आप रटे होंगे, जैसे कि dx upon ऐसा भी रटे हैं, इसी तरह से a square minus x square बराबर वही वाला लिख दिए ना, तो आप कहेंगे हाँ सर, तो 1/2 a log होता है मॉड ए प्लस एक्स होता है, ए माइनस एक्स होता है और प्लस ऑफ सी। और भी होता है, जैसे देखिए integration ऑफ आपका ऐसा आ जाए कि dx upon x square minus a square आ जाए उल्टा टाइप से, तो कितना होगा इसका 1/2 a होगा, लॉग होगा इसमें भी और मॉड होगा, एक्स माइनस ए आएगा और divided by x plus a होगा, तो कुछ रिलेट करके भी ETC। तो ऐसे तो बहुत फॉर्मूला आया था, तो स्पेशल सब्स्टिट्यूशन से ये सब बनेगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं क्लियरली कि ये जो थर्ड नंबर में लिखे हैं ना, यही हमको प्रूफ करना है, एक तरह से कहें तो प्रूफ भी हो सकता था, या इतना बराबर इतना, तो आप डायरेक्ट फार्मूला नहीं लिख देंगे। यहाँ पे ऑब्वियस है ना डियर कि आपको क्या करना पड़ेगा, ऑब्वियस है कि आपको यहाँ पे जो है वो इसको बनाना है, तो बनाना है तो मतलब प्रोसीजर से बनाना है कि आखिर कैसे कैसे बनेगा। तो आइए क्या करेंगे, बहुत ही सिंपल तरीके से इसको हम हल करेंगे। क्या लिखेंगे, integration of dx upon a square minus x square है। आप जानते हैं a square minus b square का फॉर्म आप जानते हैं क्या होता है, ए प्लस बी होता है और इंटू क्या होता है, ए माइनस बी होता है, है ना, ये बात जानते हैं। तो ये बात जानते हैं तो आप आई बराबर जो है वो लिख सकते हैं dx divided by a plus x a minus x लिख सकते हैं। बस सिर्फ सिंप्लीफाई करते जाना है। आगे बढ़िए, कुछ कुछ ऐसा करना है कि जिससे आसान हो जाए। अभी आसान ये हुआ नहीं है। क्या किए तो मान के चलिए कि इसमें 2a से मल्टीप्लाई भी किए, 2a से डिवाइड भी किए। देखिए 2a से मल्टीप्लाई भी किए, 2a से डिवाइड भी किए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब कहेंगे नहीं सर सेम चीज़ से किए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, है ना डियर। अब यहाँ से क्या किए कि 1/2a को एक 2a को बाहर किए और integration ऑफ, अब देखेंगे कि क्यों ऐसा कर रहे हैं, कटवाने के लिए कर रहे हैं, नीचे वाला जो है ना वही गड़बड़ किए हुए हैं, integration मतलब होने नहीं दे रहा है। 1/2a लिखे, ऊपर वाला 2a को क्या लिख सकते हैं जो नीचे कटे ऐसा, तो आप लिख सकते हैं a plus x और फिर plus of a minus x। तो आप कहेंगे हाँ plus x minus x cut जाएगा, ए प्लस ए क्या होगा 2a, तो कहिए तो ऊपर वाला जैसा हो गया। अब यहाँ से आप क्या लगा सकते हैं, तो आप देखिए 1/2a तो नीचे रह गया डियर। आप ऐसा कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं, जैसे कि आप जानते हैं, क्या जानते हैं, तो कभी भी ऐसा होना a plus b divided by c, तो क्या कर सकते हैं a by c plus b by c, तो वही काम यहाँ पे कर रहे हैं। तो आप एक बड़ा ब्रैकेट ले लेते हैं, क्या लिख सकते हैं a plus x d x divided by a plus x a minus x, और फिर क्या कर सकते हैं plus integration of a minus x d x divided by a plus x into a minus x, है ना। देखिए यहाँ से ना कैंसिल हो रहा है बहुत कुछ, ए प्लस एक्स कैंसिल हो रहा है, यहाँ से ए माइनस एक्स कैंसिल हो जा रहा है। तो कैंसिल होने के बाद जो फाइनली बच रहा है वो क्या क्या बच रहा है, तो 1/2a integration of d x upon a minus x, एक कांस्टेंट है। देखिए आसान हो गया ना, अब चीज़ें बिल्कुल भी आसान हो गया, ऐसा लिख सकते हैं। अब फाइनली आप कहेंगे कि हाँ सर अब जो है फार्मूला स्टैंडर्ड फॉर्मेट पे आ गया। आप जानते हैं integration, integration यदि 1/x dx रहेगा, जैसे कि log x का differentiation 1/x होता है, तो उल्टा differentiation का उल्टा integration, तो 1/x का integration क्या होगा, log x होगा, log mod x भी बोल सकते हैं, प्लस ऑफ सी। तो यहाँ पे यही करेंगे। अब यहाँ पे एक क्या आया है, एक कांस्टेंट आया, कोई दिक्कत नहीं है, कांस्टेंट आया तो एज it is रहेगा। तो ये क्या होगा, तो आपका log डायरेक्टली लिखें तो लॉग ए माइनस क्या होगा, एक्स होगा और प्लस होगा, फिर ये भी आगे भी क्या होगा, लॉग ए प्लस एक्स होगा, है ना, यही होगा। अच्छा एक चीज़ और भी यहाँ पे हम एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट बता दें, एक माइनस साइन भी आएगा, एक माइनस साइन भी आएगा, रेड से इसको लिखेंगे। देखिए यहाँ पे आएगा माइनस, कैसे आया माइनस समझिए। integration ऑफ यदि आपका 1 upon a minus x d x हो तो क्या करते हैं, तो स्टैंडर्ड फॉर्म तो होता है लॉग ए माइनस एक्स तो हो गया, लेकिन एक्स के साथ जो मल्टीप्लाई में रहेगा वो डिवाइड में होगा, हर एक जगह अप्लीकेबल है। तो एक्स के साथ क्या मल्टीप्लाई में है, तो आप कहेंगे -1 है, तो -1 डिवाइड में रहेगा, तो फाइनली कितना आएगा, तो माइनस ऊपर जाएगा तो कितना होगा डियर, लॉग होगा, और ए माइनस क्या होगा, एक्स। तो ये बात को समझे, ठीक है ना। तो यहाँ माइनस क्यों आया, इस बात को आप समझे माइनस क्यों आया। तो यहाँ से आप इसको और भी लिख सकते हैं 1/2a, इसको ऐसा लिख सकते हैं लॉग ए प्लस एक्स को पहले लिख सकते हैं, माइनस लिख सकते हैं इसको लॉग ए माइनस एक्स। अब अपना लॉग का प्रॉपर्टी जानते हैं क्या, कि लॉग यदि आपका ए हो और माइनस लॉग यदि बी हो तो बराबर होता है लॉग ए बाई बी। और भी आप जानते हैं ऐसा भी लॉग का प्रॉपर्टी होता है, कभी जरूरत पड़ जाए लॉग ए हो प्लस यदि लॉग बी हो, देखिए क्या है प्लस, तो प्लस जब होगा तो लॉग क्या होगा, ए बी होगा, मल्टीप्लाई होगा। तो ये लॉग का प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी, ठीक है, कि log a minus log b हो तो लॉग ए बाई बी होता है। तो यहाँ से आप फाइनली आंसर लिख पाएंगे कि 1 अपॉन आई बराबर कितना आएगा, 1/2a log, अब मॉड भी लिख दिया जाता है पॉजिटिव वैल्यू के लिए, तो कितना हो जाएगा ए प्लस एक्स ऊपर हो जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा ए माइनस एक्स होगा और प्लस ऑफ सी, ये आंसर हो गया। तो यही था स्टैंडर्ड फॉर्म, देखिए इधर लिखे भी थे a plus x a minus x, है ना। तो आप शायद समझ पा रहे होंगे बात को, आप समझ पा रहे होंगे बात को। तो इस तरह से हम सी नंबर क्वेश्चन भी कर लिए यहाँ पे, यानी थर्ड नंबर। तो आपका क्वेश्चन नंबर 3 का तीनों पार्ट यहाँ पे हम कवर करवाए हैं आप लोग को डियर। क्वेश्चन नंबर 3 का ए बी सी, अलग बात है दो ही बनाना था, 2022 का ये क्वेश्चन है। उम्मीद करेंगे कि आप लोग यहाँ से बहुत कुछ गेन किए होंगे और भी क्वेश्चन जो है आप लोग से इजीली हैंडल हो पाएगा। मिलेंगे कोई नेक्स्ट लेक्चर में, आप ज़रूर कमेंट करके बताएंगे कि कैसा लगा आपको लेक्चर, आप ज़रूर कमेंट करें, थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा। सो डियर, सभी अच्छे से एग्जाम का तैयारी कीजिए। Best of luck and thank you everyone, thank you.